हलो दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल आयरुवेदिक टिप्स में आप सभी का एक बार फिर से में स्वागत करता हूं दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बहरेपन की समस्या से मुक्ति पाने के लिए सौफ का एक आजवेदिक प्रयोग आपको बताने वाला हूं बताने से पहले दोस्तो मैं आप सभी से गुजारिश करना चाता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आज ही से सब्सक्राइब कर लें इसके साथ ही में दोस्तो नीचे दियेगे बैल आइकन को आप दबाना न भूलें ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो में अपलोड करूँ वो आप तक पहुँच सकेगी तो चलिए दोस्तो अब बात करते हैं उस अयर्वेदिक प्रियोग के बारे में दोस्तो सौफ एक बहुत ही आम खाद्यपदार्थ हैं जैसा कि आप सभी को पता भी है जो हर घर में आसानी से मिल जाती है दोस्तो सौफ बहुत से लोग शायद हर रोज प्रियोग भी करते हैं जैसे कि भोजन के बाद अच्छे ही तरह से पचने के लिए या फिर दोस्तो मूँ की दुरगन से छुटकार अपाने के लिए सौफ का हर रोज बहुत से लोग करते हैं तो दोस्तो ये तो हुई आम प्रियोग की बात पर अगर सौफ का प्रियोग हम उचित धंग से प्रियोग करते हैं तो ये हमारी लिए बहुत ही गुणकारी साबित हो सकती है इसके सेवन करने से दोस्तो हमें एक नहीं अनेक तरह के लाब हो सकते हैं तो दोस्तो ऐसा ही एक प्रियोग आज मैं आपको बहरेपन की समस्या को दूर करने के लिए बताने जा रहा हूं। तो दोस्तो इस प्रियोग के लिए आपको चाहिए सौफ, दूद, घी और चीनी। तो दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना है आप तीन से पांच ग्राम सौफ को ले लीजिए और इसे आप एक कप पानी में कुछ देर तक उबालते रहें कि दोस्तो जब ये आदहा शेष रह जाए तब इसमें आप आधा कप दूद एक बड़ा चमच देसी घी और एक चमच चीनी डाल दें और इसे फिर से अच्छी तरह से मिला कर गरम करें दोस्तो कुछ देर तक और फिर जब ये अच्छी तरह से गरम हो जाए तो फिर आप इसे थोड़ा गरम-गरम ही चाय की तरह हर रोज शुभे और शाम को पिए दोस्तो मैं विश्वास दिलाता हूँ अगर आप इसका निमित रूप से सेवन करते हो तो आपको बहुत जल्द ला पहुंचेगा आप हर रोज इसे चाय की जगा अपनाएं तो दोस्तो इसके सेवन करने से आपको बहरेपन की समस्या से धीरे धीरे बहुत जल्द मुक्ति मिल जाएगी इसके सेवन से दोस्तो एक नहीं अनेक तरह के आपको फायदे होंगे सबसे अच्छी बात ये है कि इसके सेवन से सरीर में नई सक्ति का भी संचार होता है तो दोस्तो मैं उमीद करता हूं कि हमारी ये जानकारी ये वीडियो आपके लिए ज्यादध से जादा फायदे मंस थाबित हो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए ठेंक्यू